बसों से उतरते ये किसान पहुँचे हैं राजधानी नई दिल्ली। दरअसल रविवार को राजधानी नई दिल्ली में अमर उजाला की अगुवाई में किसानों के लिए स्वस्थ धरा खेत हरा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पहुँचे कृषि मंत्री radha mohan singh. किसान के हित को लेकर सरकार द्वारा उठाए गए कदमों के बारे में उन्होंने यहां जानकारी दी।
आप देखेंगे कि हमारे मोदी सरकार आने की चार वर्ष पहले आठ लाख टन की मात्र खरीदारी हुई थी। हम 31 मार्च 18 की बात करते हैं, चार साल का हमने 78 लाख टन की खरीदारी की है। और पहली बार जो चौदह खरीफ के जींस थे उनका डेढ़ गुना हमने तय किया और डेढ़ गुना तय किया, लागत से डेढ़ गुना, कोई साहस नहीं करता था। तेरह तेरह चौदह में आप देखिए कि मूंग पर लागत का उन्नीस प्रतिशत था, पहली बार पचास प्रतिशत हुआ था। खरीफ के चार पांच फसलों का ही लागत से डेढ़ गुना था, हमने सबका डेढ़ गुना घोषित किया है। जितने भी रिकमेंडेशन स्वामीनाथन जी के पेंडिंग थे, ठंडे बस्ते में थे, और अटल जी के समय जितने रिफॉर्म्स किए गए थे जो ठंडे बस्ते में था, मोदी सरकार आते हमने उस सबका क्रियान्वयन किया है और उसका परिणाम देखेंगे कि सिर्फ अनाज का ही रिकॉर्ड उत्पादन नहीं, बागवानी का उत्पादन आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा बढ़ा है। अंडा, दूध, मछली, ब्लू रिवोल्यूशन के तहत जो मछली का उत्पादन देश में बढ़ा है, फिर जो गोकुल मिशन के कारण दूध उत्पादन का बढ़ा है। जितनी सिंचाई की योजना पैसे के अभाव में 25-30 वर्ष से लंबित थी, निन्यानवे लगभग 40 पूरे हो गए हैं और उन मार्च दिसंबर उन्नीस आते आते सारे पूरे होंगे। हर खेत को पानी देने के लिए, हर खेत के लिए देश में अलग से एग्रीकल्चर का फीडर और उन्नीस दिसंबर आते आते हर खेत को पानी मिलेगा। हमारे पहले जो कृषि मंत्रालय का बजट था पाँच साल का एक लाख इक्कीस हजार करोड़ का था। पाँच साल के अंदर हमारा बजट देखेंगे दो लाख ग्यारह हजार करोड़ का है। और ये बजटिया आवंटन के अलावे किसानों के सशक्तिकरण के लिए कोई कॉर्पस फंड नहीं बनता था। लॉन्ग टर्म irrigation का कॉर्पस फंड, माइक्रो irrigation का कॉर्पस फंड, डेयरी के लिए, फिशरी के लिए, पशुपालन के लिए।
कार्यक्रम में केंद्रीय कृषि मंत्री radha mohan singh ने अमर उजाला द्वारा प्रकाशित पुस्तक स्वस्थ धरा खेत हरा का भी विमोचन किया। इस पुस्तिका के जरिए किसानों को केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई योजनाओं के बारे में जानकारी मिल सकेगी। Video desk, Amar Ujala dot com.